Hello friends, आज मैं आपको Young and Beautiful ये 2013 की एक French movie explain करने वाला हूँ इस movie में हमारी main character अपने आपको discover करती है उसके बाद एक गलत रास्ता यानि prostitution में चली जाती है इसके बाद कुछ होता है जिसके उसकी पूरी life change हो जाती है ये आज की हमारी movie की storyline है explanation स्टार्ट करने से पहले मैं आपको request करता है कि प्लीज अगर आप कोई वीडियो चलागा तो इस पर comment और like जरूर कर दीजेगा तो बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारे main character इसाबेला ये एक बीच पर सनबात ले रही है उसका अभी अभी एक boyfriend बना हुआ है उसे ढूनती ढूनते वो उसके घर तक आया था इसाबेला कहा है कि किसी को भी पता नहीं था उसे ढूनते हुए उसका brother Victor ये सीशोर तक आया उसे बताता है कि उसका boyfriend आया हुआ था इसाबेला बोलती है कि मदर को ये सब बात नहीं पता चलनी चाहिए उसकी मदर उसे बहुत सारे questions पुछेगी और ये उसे अच्छा नहीं लगता और एक problem ये भी है कि इसाबेला फ्रेंच है और उसका boyfriend जर्मन ये बात जब किसी को पता चलती है तो क्रिंजी मुवमेंट हो जाता है तो इसलिए चुबा कर रखना चाहती है इसाबेला चाहती थी कि मदर को पता ना चले पर मदर को पता चल चुका है मदर इसाबेला को कहती है कि एक रात वो हमारी family के साथ डिनर कर सकता है इसावेला के थी है कि वो इतना smart नहीं है में उनसे कहीं भी invite नहीं करना चाहती इसावेला का boyfriend पीच पर था तो वो भी वहां बहुच गई boyfriend का नाम Felix है Felix इसावेला के पास आता है रात में एक party होने माली है तो उसमें उसे invite करता है वो पार्टी में तो जाना जाती है पर अगर सब के सामने गए तो प्रालम आ सकता है उसका परदर उसकी फैमिली को डिस्ट्राइक करता है और इसावेला पीछे के दरवाजे से निकल जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि इसावेला और फिलिक्स ये दोनों बीच पर वॉक करते हैं आइसक्रिम खाते हैं बीच की सैंड पर हैंग आउट करते हैं ये दोनों फिर यहीं इंटिमेट हो जाते हैं इसाबेला का यह first time था रात में फिलिक्स इसाबेला को घर तक छोड़ने के लिए आता है इसाबेला का brother worried था तो इसाबेला के room में ही सो रहा था उसे actually पता था कि आज इसाबेला क्या करने वाली है यह brother sister एक दूसरे के साथ transparent है विक्टर इसाबेला से बोच्छता है कि वो कैसी है पर इसाबेला उसे वहाँ से निकल जाने के लिए कहती है उसके लिए यह ज़रा अजीब experience था एक दो दिन में इसाबेला का 17th birthday आता है यहाँ celebration के लिए उसने फिलिक्स को नहीं बुलाया यह summer चल रहा था अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आई हुई थी एक्च्वल में उसकी मदर और फादर का divorce हो चुका है तो हर summer वो अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ आती रहती है उससे पता था कि उसकी और फिलिक्स की relationship जादा आगे नहीं जा सकती है वैसे भी उसे सिर्फ वो यूजी कर रही थी जब वो फिर से अपने घर रिटन हो रही है तब रस्ते बर उसे फिलिक्स दीखता है पर वो फिर से मोड कर भी नहीं देखती है लाइफ के साथ आगे बढ़ जाती है इसके बाद हम directly autumn season देखते है बहुत सारा time गुजर चुका है इसावेला अपने एक client से मिलने के लिए hotel में आई हुई है वो पैसो के लिए आजकर लोगों के साथ सोती है आजकर उसका client एक बहुत ही बुड़ा आदमी है वो जब इसावेला को देखता है तो कहता है कि तुम्हारी age तो तुमने बहुत ही जादा वताई थी उसे वो underage लगती है इसावेला भी कहती है कि तुम भी तुम्हारे photo जैसे नहीं हो उसने एक online website पर register किया था जिससे उसे client मिलते है इसी वज़े से इन दोनों को जो info मिली है यह obviously जरा सी गलत है यह जो अब hotel का client है इसका नाम है George George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उससे वो पोचता है क्या तुम student हो इसावेला गेती कि हाँ वो कहता है कि आज कल हालत ही खराब चल रहे है George फिर इसावेला को उसके पास बैठने के लिए कहता है उसे सहारता है और बोलता है कि तुमारी eyes बहुत ही beautiful है इन में एक अजीब सा दर्थ है इसके बाद यह दोनों intimate हो जाते है इसके बाद हमें directly इसावेला का classroom दिखाया जाता है इस classroom में एक poem पर discussion चल रहे है वो poem क्या थी यह important नहीं है क्योंकि इस discussion से इस movie की story पर एक background commentary की जाती है इसमें से एक लटका कहता है कि summer था summer में आपको joyful एक happiness manus होता है उसमें जो नशा है इसके बारे में poem थी दूसरा लटका कहता है कि यह poem joy और sadness के बारे में है एक adventure हुआ पर उसके बाद भी आप अकेले ही रहे गए इसमें से दूसरी लटकी कहती है कि यह poem प्यार ढूनने के बारे में है अगर हम movie की situation देखे तो इसावेला यह सब क्यों कर रही है यह भी यहां से define होता है summer खतम हो जाने के बाद इसावेला को एक adventure चाहिए था इसलिए वो यह सब कर रही है इसमें और एक mini निकल कर आता है यह सब वो कर रही है पर फिर भी sad है वो कुछ ना कुछ तो सही ढूड़ना चाती है पर अभी तक उसे कुछ भी मिल नहीं रहा इसावेला के class में एक लड़का उसे पसंद करता है पर उसे वो ज़्यादा भाव नहीं देती है इसावेला continuously अलग-अलग client से मिलती रहती है एक businessman उसे hire करता है सिर्फ अपने आपको please करता है पर उसे touch भी नहीं करता उसे हो पूरे पैसे नहीं देता इसावेला उसे बुछती है तो गहता है कि तुमारी इतनी ज़्यादा price नहीं है वो उस पर खुछ भी कर नहीं पाती है एक दिन उसकी मदर उसे ठेटर ले जाना चाती है पर इसावेला गयती है कि मुझे बहुत सारा study करना है मैं नहीं आ सकती है उसकी मदर उसे समझाती है कि जब मैं तुमारी एज की थी तो बहुत मज़े करती थी parties में जाती थी अलग-अलग चीजें try करती थी ये conversation थोड़ी सी quirky है क्योंकि इसावेला क्या करती है इसके बारे में मदर को कुछ भी आइडिया नहीं है जब ए ठेटर पहुचते है वहाँ पर इसावेला को उसका client George दिखता है वो एक तुसरी लड़की के साथ वहाँ आया हुआ है इंटर्वल में इसावेला उसके सामने जाकर उसे dirty look देती है यहाँ पर इसावेला नोटिस करती है कि उसके मदर उनके family friend के साथ flirtatiously बात कर रही है उसे लगता है कि उसकी मदर का affair चल रहा है ओल्रेडी इसावेला को उसके stepfather और मदर के साथ रहना पड़ता है थोड़ी दर में इसावेला को George का message आ जाता है इसके बाद यह regularly मिलने लग जाते है एक दिन वो George से पुछती है कि ठेडर में तुम्हारे साथ वो लड़की कौन थी George कहता है कि वो मेरी daughter थी बहुत सालों तक हमने एक दुसरे से बात ने की थी अब मैं हम दोनों में relationship सुतारना चाहता हूँ इसलिए मैं उससे मिलता रहता हूँ जावेला उससे पुछती है क्या तुम अच्छे husband हो वो गयता है कि मैं try करता हूँ George इसावेला से भी उसके बारे में पूछना चाता है पर वो कुछ भी बता थी नहीं इस बार जब वो intimate हो रहे थे तो अचानक से heart attack की वज़े से George की death हो जाती है इसावेला बहुत डरती है उसे बचाने की कोशिश करती है पर करनी बाती है वो जल्दी से वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थी पर बात्रूम में उगिर गए उसके सर पर थोड़ी सी चोट आती है यही बात्रूम में George कुश परफॉर्मंस की गोलिया लेता था ये भी उसे मिलती है इनी गोलियों की वज़े से उसे heart attack आ गया पुलीस को पता चलने के बाद investigation होती है डारिकली इसावेला की मदर सिल्विया के पास पुलीस आते है इसावेला क्या करती है इसके बारे में सब कुछ बताती है जो incident हुआ था इसके बारे भी मदर को पता चलता है मदर पहले तो बिलीव नहीं कर पाती उसे लगता है कि इसावेला ये सब नहीं कर सकती जब पुलीस उसे सब सबुत दिखाते है इसाबेला जेजिस होटेल में जाती थी, वहां कि CCTV कैमेरेस से निकाले हुए इमेज जब वो देखती है, तब उसे शौक लगता है, पुलिस उसे कहते हैं कि इसाबेला सतरा साल की है, इसी वज़े से उसे कुछ भी सजा विगरा नहीं होगी, लीगली तो उसे विक्टिम ही मा पना जाएगा, और भी इन्वेस्टिगेशन के लिए सिल्विया के साथ वो घर पर आते हैं, इसाबेला का लैप्टोप वेगरा देखते हैं, वहां पर उन्हें इसाबेला इंटरनेट से क्लायन ढूंदी थी, यह सब पता जल जाता हैं, इसाबेला ने सब कुछ पैसे स्यो कुछ भी नहीं बता दिया, मदर अब इसाबेला को लेकर बहुत ही वरीड है, उसका हस्बन से समझाता है कि इसाबेला बहुत ही प्यूटिफुल है, उसे ओफर मिली होगी, शायद वो रिफ्यूज नहीं कर पाई, अब नेकसिन में इसाबेला पुलिस को स्टेटमेंट दे दे रही है, एक्च्वल में कोई एक आदमी ने अप्रोच किया था, उसने उसके साथ सोने के लिए इसाबेला को एक डील दी, अपना नमबर देखकर वहां से हो चला गया, इसाबेला गहती है कि मैंने सोचा और मुझे लगा कि मुझे ट्राइ करना चाहिए, जब वो उस आ फोन ले लिया, उसे से हो क्लाइन्ट से बात करती थी, लेडी ऑफिसर उसे पुछती है क्या तुम कंटिन्यू करने वाली हो, इसाबेला कहती है कि मुझे पता नहीं है, ऑफिसर उसे समझा थी है कि यह बहुत ही डेंजरस था, तुमारे साथ कुछ भी हो सकता था, इसाब इसाबेला ने जो भी सब पैसे कमाये थे, यह सब अब उसकी मदर रखने वाली है, डिनर डेवल पर डिसकेशन होती है कि उस मने के साथ क्या किया जाए, तो मदर कहती है कि हम इसे डोनेट कर देंगे, इस बात को लेकर इसाबेला बहुत ही अपसेट है, मदर इसाबेला को थेरेपीस्ट के पास लेकर आती है, मदर कहती है कि इसे पैसों के कोई भी ज़रूरत नहीं थी, इसे बोगिठ मने देती हूँ, इसे जो भी चाहिए, यह वो भाय कर सकती है, इसाबेला के फादर भी उसे पैसे सेंड करते रहते हैं, इनमें डिसकेशन होती है कि इसाबेला वो घर पर आते हैं तो अजबन कहता है कि मैं इसाबेला को छोड़ कर आता हो पर वाइफ को इसाबेला की बारे में पता है वो उसे खुद घर छोड़ने के लिए आती है उसके स्टेबडाड टिवी देख रहे थे इसाबेला उनके पास आकर बैठती है उन्हें देखकर हसने लग जाती है वो पोछता है कि तुम ये क्या कर रही हो कहती है कि तुम बहुत ही फनी हो तुम मुझे बहुत हसाते हो स्टेबडाड उसे समझाने की कोशिश करते हैं कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम एक टीनेजर हो तुम कुछ एक्सप्रिमेंट करना चाहती थी है तुम इसबेला अपने तेरपीस्ट के पास आई हुई है तेरपीस्ट उससे पुछता है कि उस आदमी के मर जाने के पाद तुमने स्टॉप यू कर दिया वो गहती है कि मैं जौस से बहुत बार मिली थी तेरपीस्ट पुछता है कि क्यों वो गहती है कि वो बहुत ही स्वीट था उ पहली बार मैं जो काम कर रही हो, एक करते होए मुझे ड़टी लगा, इसके बाद वो continue करना नहीं चाहती थी, इसके बाद नेकसे में हम देखते हैं, इसावेला की फ्रेंड का ब्रेक अप हो चुका है, वो उसे चेर अप करने के लिए और आद में पार्टी में जाने वाले है इस पार्टी में उसे अच्छा नहीं लगता, वो जरा साइलेंस के लिए बाहर आ जाती है, उसका क्लास्मेंट एलेकस उसे मिलता है, एलेकस वही क्लास्मेंट है जो उसे पसंद करता है, वो फिर डारेकली उसे पूछ लेता है, क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ, वो थ इसकी डेट बहुत ही ब्यूटिफुल थी है, इसके बाद मूवे में स्प्रिंग आता है, और एक सीजन बदल चुका है, एलेकस और इसावेला अब रिलेशन्शिप में है, जैसे हमें पता है कि टाइम गुजर चुका है, और इसावेला अग एलेकस के साथ नहीं रहना चा उसे आय हुए है, एक मैसेच जॉँज की वाइफ की तरफ से है, उससे मिलना चाती है, जहाँ पर जॉँज और इसावेला मिलते थे, वोही पर ये मिलते है, जॉँज की वाइफ है दिये कि जिस लड़की से मेरा हस्बन मिलता था, एक बार मुझे उससे देखना था, बहुत ही ब्यूटिफुल हो तुम में एक दर्थ है यही चीज थी जो जॉज भी इसाबेला को कहता था जॉज की वाइफ कहती है कि मैं भी जब यंग थी तो तुमारी जैसे ही दिखती थी अगर हम इसे फिर से एनलाइज करें तो जॉज अपनी यंग वाइफ को याद करता इसाबेला के साथ पहले कभी भी इंटिमेट नहीं हुआ था उसे सिर्फ वो सहलाता रहता था उसे देखता रहता था जब वो उसके साथ पहले बार इंटिमेट हुआ तभी उसकी डेथ हो गए इसाबेला जो करती है यह जॉज की वाइफ को इंटिमेट डेटिंग लगता ह इसके बाद वो इसावेला को जोज की जहाँ डेथ होई थी यहाँ यहाँ पर लेकर आती है उगे तिया कि एक बार मुझे रूम देखना था इसावेला भी यही चाहती थी उसके पास आकर उसे लेटने की लिखेती है जिस तरह से जोज इसावेला को सहलाटा था उसी तरह से वाइफ भी इसावेला को सहला कर उझे सुला देती है इसावेला जब उठी तो जॉर्ज की वाइफ वहाँ से चली गई थी यहीं मूवी एंड हो जाती है आपको लग सकता है कि बहुत ही अबरप्ट एंडिंग है और ऐसा नहीं है हम देखें तो इसावेला और जॉर्ज की वाइफ यह दोनों कलोजर जाती थी जॉर्ज की वाइफ देखना चाती थी कि वो कौन थी इसके बाद जॉर्ज चाय करता था जब उसने इसावेला को देखा तो उसे उसका रिजन पता चल गया शायद George और उसकी wife की relationship जैसे पहले थी वैसी नहीं रही वो अपनी wife को मिस करता था इसावेला में भी उसे अपनी wife ही दिखी जोज की तरह इसावेला को सहला कर वो अप इस situation से move on कर गए इसावेला के ending के बारे में हम बात करें जॉज की मर जाने के बाद वो भी disturb हो चुकी थी उसके बाद उसकी relationship होई है पर सही से closure नहीं मिला था जॉज की wife से मिलने के बाद उसे भी शायद closure मिल चुका है इजावेला के बारे में आपको बहुत सारी चीज़े कलत लग सकती है और वो थी गलत एक फैक्ट ये भी है यूँ एक teenager थी इस age में हर कोई अपने आपको ढूणने की कोशिश करता है सबका process अलग है उसका भी इसी तरीके से एक गलत अजीव सा approach था इसी तरह से movie end होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं और आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आद रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंडिविशन आइकोन दबाना है मत भूलिए हम भी से मिले करेंगे और एक में मुवी के साथ तब दिख ले थैंक्यू और अब हमने आपका ख्यार रखिया है